नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसराइल के नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी के बारे में, यानी कि MOSSAD के बारे में। अगर आप दुनिया के top five most powerful intelligence agency की लिस्ट बनाओगे तो उसमें MOSSAD का नाम जरूर आएगा। तो आज हम एक तो बात करेंगे MOSSAD के बारे में और दूसरा एक MOSSAD के स्पेशल ऑपरेशन के बारे में, जिसमें MOSSAD ने दूसरी कंट्री में जाकर अपने टारगेट को कैप्चर किया और फिर उसको अपनी कंट्री में वापस लाया। ये बहुत ही मुश्किल टास्क होता है, किसी भी को, किसी भी अगर आप नॉर्मल पर्सन को भी लाओगे तो भी मुश्किल टास्क होता है, लेकिन एक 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 टारगेट को जो कि बहुत फेमस हो या फिर जिसने बहुत बड़ा क्राइम किया हो उसको लाना बड़ा मुश्किल होता है। तो इन्होंने ये काम करके दिखाया। इंटरनेशनल लॉ से ये प्रोहिबिटेड थे, बट स्टिल उन्होंने ये काम किया। तो आज हम बात करेंगे कि कौन था वो टारगेट जिसको उन्होंने कैप्चर किया और दूसरा कैसे कैसे इन्होंने ये सब काम किया और कैसे इंटरनेशनल लॉ को सेटल किया या डील किया उससे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो MOSSAD नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी है इसराइल की। इसके अलावा इसराइल के अंदर मिलिट्री इंटेलिजेंस अमन है और शिन बेट जो है वो इंटरनल सिक्योरिटी के लिए है, ठीक है। और जो इसराइल के डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, उससे बिल्कुल सेपरेट है MOSSAD. MOSSAD किसी को भी आंसरेबल नहीं है, MOSSAD सिर्फ आंसरेबल है प्राइम मिनिस्टर को, जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर होंगे सिर्फ उनको आंसरेबल है। तो अब हम बात करेंगे MOSSAD के most daring most historic operation के बारे में, जिसमें इन्होंने कैप्चर किया था Nazi mass murderer Adolf Eichmann को। अब ADOLFEICHMANN कौन था, उसने क्या किया था, उसको कैप्चर कैसे किया गया, कहाँ से किया गया, ये सब आपको इस स्टोरी में पता लगेगा। तो अब बस शुरू करते हैं कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था सब कुछ। तो ADOLFEICHMANN जो नाजी पार्टी थी, जो अडोल्फ हिटलर की नाजी पार्टी थी, उसी का एक हिस्सा था ADOLFEICHMANN, और उसकी भी वही आइडियोलॉजी थी जो हिटलर की आइडियोलॉजी थी। वो जूइस को बिल्कुल नापसंद करते थे, वो जूइस का खात्मा चाहते थे, ठीक है। तो शुरुआत में आइकमैन जो है, शुरुआत में इन्होंने अपनी माइनिंग कंपनी में काम किया अपने फादर की, उसके बाद कोई सेल्समैन का काम किया। उसके बाद इन्होंने 1932 में नाजी पार्टी को और एसएस को ज्वाइन किया, ठीक है। नाजी पार्टी आपको पता है हिटलर की पार्टी थी, और एसएस जो है वो पॉलिटिकल सोल्जर्स थे नाजी पार्टी के, वो अपने आप को सेल्फ डिस्क्राइब्ड पॉलिटिकल सोल्जर्स थे, खुद को कहते थे कि हम पॉलिटिकल सोल्जर्स हैं। तो ADOLFEICHMANN ने 1932 में नाजी पार्टी को ज्वाइन किया और एसएस को ज्वाइन किया। So 1933 was a turning point in Adolf Eichmann life, क्योंकि 1933 में हेड ऑफ डिपार्टमेंट बना दिया गया जूइश अफेयर्स का। किसको? ADOLFEICHMANN को। देखो जूइश अफेयर्स काफी थे, काफी जूइश के मुद्दे थे, तो इसमें एक मुद्दा था एमिग्रेशन। तो आपको पहले समझना पड़ेगा difference, what is the difference between immigration and emigration. तो to immigrate is to enter a new country and to emigrate is to leave a country. तो ये एमिग्रेशन करना चाहते थे ज्यूज का, मतलब कि ज्यूज हमारी कंट्री को छोड़ के चले जाएं, तो ये चाहते थे। तो इसका हेड ऑफ डिपार्टमेंट बनाया ADOLFEICHMANN को कि आप संभालो कि कैसे जो ज्यूज हैं वो हमारी कंट्री को छोड़ के जाएं, एमिग्रेशन कर, एमिग्रेट करें, ठीक है। तो ये अच्छा एमिग्रेशन ये करते कैसे थे, कैसे करवाते थे? तो एक तो ये वायलेंस करते थे उनके ऊपर और इकोनॉमिक प्रेशर डालते थे, यानी कि फाइनेंशियली उनको वीक करने की कोशिश करते थे, ठीक है। तो अब देखो होलोकॉस्ट, अब होलोकॉस्ट क्या है? होलोकॉस्ट जो था, होलोकॉस्ट अगर आप हिंदी में समझो तो यह है एक तरीके की तबाही, एक तरीके का प्रलय। तो वर्ल्ड वॉर टू के दौरान जितना भी यूरोप जर्मन के, जर्मन ऑक्यूपाइड था, मतलब जितना भी यूरोप पे जर्मन का कब्जा था, वो उस पूरे इलाके में जितने भी यूरोपियन ज्यूज थे उन सबको मारा गया। मतलब आप यकीन नहीं मानोगे, two third of the European Jewish population जो थी यूरोप के अंदर, उसका खत्म कर दिया इन्होंने। यानी कि 60 मिलियन ज्यूज को मारा इन्होंने। टू थर्ड मतलब अप्रोक्स 66% जितने भी ज्यूज थे उसका 66% इन्होंने खत्म कर दिया 1941 से 1945 तक। तो देखो, जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुई और जर्मनी हार गया, उसके बाद आइकमैन को यूएस फोर्स ने कैप्चर कर लिया और उसको डिटेंशन कैंप में डाल दिया, लेकिन वो वहाँ से भाग निकला, ठीक है, और वो अब इधर उधर घूमता रहा, अपने ठिकाने ढूंढते रहा, वो कहाँ रह सकता है, कहाँ नहीं रह सकता है। 1950 तक वो एक लोअर सेक्सोनी की एक स्मॉल विलेज में रहा, उसके बाद वो Argentina चला गया। अब देखो, आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये एक, ये इसका एक आइडेंटिटी कार्ड कह लो इसको, ये फॉल्स पेपर के थ्रू इसने एक न्यू आइडेंटिटी बनाई रिकार्डो क्लेमेंट की, और ये Argentina में जाके बस गया। एक इसने, एक इसने माइनिंग कंपनी के अंदर अपना काम शुरू कर दिया और एक नॉर्मल लाइफ जीने लगा। देखो, अब यहाँ से शुरू होता है एक इंटरेस्टिंग पॉइंट कि उसको कैप्चर कैसे हुआ, उसको पकड़ा कैसे गया। तो 1960 में MOSSAD को खबर मिली कि नाजी जो, नाजी जो, नाजी का जो लीडर है ADOLFEICHMANN, वो Argentina में है। तो पाँच MOSSAD के एजेंट जो है वो Argentina चले गए, ठीक है, सर्वे, और उन्होंने सर्वेलेंस के थ्रू कंफर्म किया कि भाई हाँ, रिकार्डो क्लेमेंट के नाम से ये जो ADOLFEICHMANN है ये Argentina में रह रहा है। अब इन्होंने उसके घर की तरफ नजर रखनी शुरू कर दी कुछ दिन तक, और मई ग्यारह उन्नीस सौ साठ में आइकमैन जब अपनी जॉब से वापस जा रहा था तो एक, एक जो इनके MOSSAD का एजेंट था, उस, उन्होंने बोला, स्पेनिश भाषा में बोला, उन मोमेंटिटो सेनोर, ठीक है। तो इसका मतलब था अ मोमेंट सर, मतलब बात करने के लिए बोला कि क्या आपके पास एक मिनट है बात करने के लिए। तो आइकमैन को एक तरीके से एक सस्पिशियस, सस्पिशियस बिहेवियर लगा और वो वहाँ से भागने की कोशिश करी उसने, वो भाग गया वहाँ से। लेकिन जैसे ही ये भागता, दूसरे MOSSAD एजेंट आ गए और उन्होंने उसका, उसको पकड़ के गाड़ी में अंदर घुसा दिया और उसको ले गए। पहले तो इन्होंने वहीं पे Argentina के अंदर एक सेफ हाउस में ले गए और उससे वहाँ से इंटरोगेशन शुरू करी और उसके बाद उसको ड्रग दे के प्लेन में इसराइल ले गए, ठीक है। ये आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये घर है वो जहाँ पे ये ADOLFEICHMANN रह रहा था। उसके बाद एक विस्फोट हुआ। विस्फोट मतलब एक इसराइल के खबर, अखबार में खबर छपी कि आइकमैन को सिक्योरिटी सर्विसेज यानी कि MOSSAD ने पकड़ लिया है और अब उसका ट्रायल होगा इसराइल के अंदर। जैसे ही ये खबर बाहर आई, Argentina में तहलका मच गया। अब आप सोच सकते हो Argentina पूरा मतलब भौचक्का रह गया कि कैसे हुआ कि MOSSAD के पाँच एजेंट Argentina में आए, एक बंदे को पकड़ा, इंटेरोगेशन की, उसके बाद उसको ड्रग दिया और प्लेन में उसको वापस इसराइल ले गए। तो ये एक, एक फिर बहुत बड़ी बात थी ये। तो Argentina बहुत प्रोटेस्ट किया इस बात का कि ये ऐसे कैसे हो गया और हमें ये बंदा, अगर इस बंदे का ट्रायल करना है तो Argentina के अंदर होगा, इस तरीके से बातें हुई। लेकिन इसराइल ने मना कर दिया और इसराइल ने कंट्रोवर्सी को Argentina के साथ सॉल्व कर लिया और उसके बाद इसका ट्रायल शुरू हुआ। तो इस पर 15 क्रिमिनल चार्जेस लगाए गए, including war crimes, crimes against humanity, crimes against Jewish people, ठीक है। उसके बाद इनको कोर्ट में जेरूसलेम जो इसराइल की कैपिटल है, वहाँ पे एक कोर्ट में इसका ट्रायल शुरू हुआ। आप ये स्क्रीन पे देख सकते हो, ये बंदा जो है, ये जो ब्लैक कोर्ट में खड़ा हुआ है, ये है ADOLFEICHMANN। तो देखो आइकमैन का जो ट्रायल था वो शुरुआत से ही कंट्रोवर्शियल था, क्योंकि आप ये सोच सकते हो कि आइकमैन जो था वो ज्यूइश पीपल का उसने कितना बुरा, ज्यूइश पीपल के साथ उसने कितना बुरा किया था। अब वो ज्यूइश कंट्री के अंदर है, सामने ज्यूइश जज बैठे हुए हैं, तो उसका क्या होगा ये सबको पता था। तो बहुत सारे लोगों ने डिमांड करी कि इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल जो है वो देखे ट्राई अब वो आइकमैन के केस को। कुछ लोगों ने कहा कि आइकमैन का केस जो है वो जर्मनी के अंदर देखा जाए, बट इसराइल बहुत फर्म था अपने डिसीजन के ऊपर। इसराइल ने किसी की नहीं मानी, सारी जो कंट्रोवर्सीज थी, सारे जो मुद्दे थे उन सबको सॉल्व किया। और क्योंकि दूसरी बात ये थी ना कि इसराइल के इसमें ऑनर की बात भी थी और इनको जो समझाना था कि होलोकॉस्ट जो इन्होंने किया था वो कितना गलत था, इनको एक सज़ा दे के एक मिसाल कायम करनी थी कि जो किया इसने उसके उसके बाद जो उसको सज़ा मिलनी चाहिए थी उसको वही सज़ा मिली। तो ट्रायल के दौरान इसने मना तो नहीं किया कि मैं होलोकॉस्ट का माइंडर मास्टरमाइंड नहीं था, लेकिन इसने ये कहा कि मैं सिर्फ टोटलिटेरियन सिस्टम का फॉलो कर रहा था, टोटलिटेरियन सिस्टम को। अब देखो टोटलिटेरियन सिस्टम क्या होता था, ये जैसे जो नाजी की, जो हिटलर की आइडियोलॉजी थी वो क्या थी, नेशनलिज्म की, मतलब टोटलिटेरियनिज्म की। वो चाहते थे कि एक नस्ल को बढ़ावा दिया जाए और जो माइनॉरिटी है उसको सप्रेस किया जाए, उसके साथ मतलब गलत हो, गलत किया जाए उसके साथ और उसको वहाँ से बाहर निकाल दिया जाए। तो वही इसने कहा कि मैं सिर्फ टोटलिटेरियन के सिस्टम का एक ऑर्डर जो है वो फॉलो कर रहा था और कुछ नहीं कर रहा था। और उसका जो ट्रायल था वो अप्रैल 11 से लेकर दिसंबर 15 तक चला और उसके बाद इसको डेथ सेंटेंस दे दिया गया। और ये इसराइल को, इसराइल की हिस्ट्री में पहला डेथ सेंटेंस था, मतलब इसराइली कोर्ट ने इससे पहले कोई डेथ सेंटेंस नहीं दिया था। और उसके बाद आइकमैन को फांसी दे दी गई इकतीस मई उन्नीस सौ बासठ में। और यही बस कहानी थी। तो ये बहुत ही डेयरिंग मिशन इसलिए था क्योंकि दूसरी कंट्री में जाना और किसी को लेकर वापस आना ये बहुत डिफिकल्ट टास्क है। अगर कोई नॉर्मल इंसान को लाना है, लाइक हमारे इंडिया से कुछ लोग जो फ्रॉड करके भागे हैं उनको लाना इतना मुश्किल हो रहा है, तो आप खुद सोच सकते हो कि ऐसे बंदों को लाना कितना मुश्किल होगा। तो बस यही वीडियो का अंत था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब जरूर करना।